Hi kids, let's do our chapter bamboo curry. Now bamboo क्या होता है? बैम्बू होता है बांस का पेड़। तो वो जंगल में जो है वो पेड़ जो बिल्कुल सीधे खड़े होते हैं, लंबे लंबे होते हैं, पतले पतले से होते हैं, उन्हें बैम्बू कहते हैं। नाउ बैम्बू का यूज जो है हम बहुत सी चीजों में कर सकते हैं, उससे हम फर्नीचर और बहुत सारी चीजें बना सकते हैं। तो यहाँ पे जो है उसकी करी की बात हो रही है, यानी खाने में उसे यूज किया गया है। Have you ever eaten a dish made of bamboo? क्या आपने कभी बैम्बू से बनी हुई डिश खाई है? Let's read this picture story and find out which part of bamboo can be cooked and eaten. चलिए हम ये पिक्चर स्टोरी पढ़ते हैं और पता करते हैं कि बैम्बू का कौन सा पार्ट जो है उसे पका के खाया जा सकता है। तो पिक्चर स्टोरी क्या होती है? हम लोग कॉमिक बुक्स पढ़ते हैं ना, जिसमें पिक्चर बनी होती है और उसके नीचे जो है डायलॉग्स लिखे होते हैं, उसे कहते हैं पिक्चर स्टोरी। तो ये जो है ये पिक्चर स्टोरी है। One day the mother-in-law of a Santhal bridegroom cooked a special dish for him when he visited her. तो एक दिन जो है सैंथल जो है वो एक ट्राइबल लोग होते हैं, उनका नाम है, उन्हें सैंथल कहते हैं, यानी एक किसी गांव के लोग हैं जिन्हें सैंथल कहा जाता है। तो सैंथल का जो है कोई दूल्हा जो है वो अपनी सासू माँ के घर आया, तो वो दामाद था, यानी वो उनका, उनकी बेटी का हस्बैंड था। तो वो अपनी सासू माँ के घर आया और उसकी सासू माँ ने जो है उसके लिए एक स्पेशल डिश बनाई उसे खिलाने के लिए। This curry is delicious. What is it? The mother-in-law pointed at the bamboo door. तो उसने जो है अपनी सासू माँ से कहा कि ये करी तो बहुत ही टेस्टी है, किस चीज की बनी है? तो उसकी सास जो थी उन्होंने वो दरवाजे की तरफ उंगली दिखा के इशारा कर दिया कि इसकी बनी हुई है। Next morning, just as he was about to leave, he remembered that there was no bamboo in his village. तो अगले दिन जो है जब वो वहां से जाने ही वाला था तो उसे याद आया कि उसके गांव में तो बैम्बू के पेड़ ही नहीं है। So he removed the bamboo door and carrying it with him left for his home. तो उसने जो है वो बैम्बू का जो दरवाजा था जो सासू माँ ने उसे दिखाया था वो उसने उखाड़ के अपने सर पे उठाया और वो अपने घर चला गया। On reaching his village, he told his wife, make curry with this bamboo door. तो वो जब अपने गांव पहुंचा तो उसने अपनी बीवी से कहा कि ये जो दरवाजा है इसकी सब्जी बनाओ। She was shocked. How can I make curry out of a bamboo door? वो तो हैरान हो गई। उसने कहा मैं बैम्बू का ये जो दरवाजा है इसकी करी कैसे बना सकती हूँ? Come, I'll help you by chopping up the bamboo, he said. तो उसने कहा चलो मैं तुम्हारी मदद करता हूँ, मैं इस बैम्बू को टुकड़ों में काट देता हूँ। His wife boiled it and boiled it. Later when her husband tasted it, he said, It's too hard to eat. You don't know how to cook. तो उसकी वाइफ जो थी उसने वो बैम्बू के जो टुकड़े थे उसे बॉईल किया, बहुत बॉईल किया, पर जब उसके पति ने उसे टेस्ट किया तो उसने कहा ये तो बहुत ही कठोर है, ये तो बहुत ही हार्ड है, ये तो मैं खा ही नहीं पा रहा हूँ, तुम्हें नहीं पता कैसे बनाते हैं bamboo. His wife added more water and boiled it and boiled it. तो उनकी जो बीवी थी उसने और पानी डाला और पानी डाल के उसे उबालती रही। It's still too hard, I can't eat it. फिर उसने टेस्ट किया, फिर भी वो हार्ड था, तो उसने कहा ये तो अभी भी इतना हार्ड है, मैं तो इसे खा ही नहीं सकता हूँ।
The in-laws came to visit the young couple that evening. तो जो उसके सास ससुर थे वो उन दोनों से मिलने आए उस शाम को। They all laughed at his foolishness. तो वो दोनों जो है उसकी बेवकूफी पे बहुत हंसे। The mother in law said, तो उसकी सास जो थी उसने कहा, didn't you know the curry was made from bamboo shoot and not from bamboo door. तो उन्होंने कहा कि ये जो करी है ये बैम्बू शूट से बनी थी, यानी जो बैम्बू के जो ताजे ताजे पेड़ होते हैं ना, छोटे छोटे से होते हैं, और पेड़ों के अंदर का जो पार्ट होता है उसे शूट कहते हैं, तो वो सॉफ्ट सॉफ्ट होता है। तो आप पेड़ को पूरा छील के उसके अंदर का जो पार्ट है खाली उसे निकालो और उसे पका के खाओ, तो वो जो है उसकी करी ये बनी हुई थी, बैम्बू के दरवाजे की नहीं, क्योंकि बैम्बू का दरवाजा तो वैसे भी सूखा हुआ है, राइट। बरसों पहले किसी ने बैम्बू काटा होगा फिर उसका दरवाजा बनाया होगा, तो वो दरवाजा तो अब बिल्कुल सूख चुका है, वो कैसे खा सकते हो आप? उसके लिए आपको ताजा बैम्बू चाहिए जो अभी अभी हुआ हो, और उसमें भी आपको उसे पूरा छीलना पड़ेगा। तो ये जो करी है ये बैम्बू शूट की है, बैम्बू डोर की नहीं है। तो ये जो है ये एक फोक टेल है। फोक टेल क्या होती है? वैसी कहानियां जो हमें बचपन में नानी दादी सुनाते हैं, ब-, वो बरसों से चली आ रही हैं, उसे फोक टेल कहते हैं, लोक कथा। तो वो हमारी नानी दादी जो है उसे आगे बढ़ाती रहती हैं, वो आपको बताएंगी, आप अपने बच्चों को बताओगे। Did you know this? क्या आपको पता था कि ऐसे जो है bamboo curry बनती है, बट बैम्बू शूट की और बैम्बू डोर की नहीं? क्या ये बात आपको पता है? Let's do question and answers now. So number one is complete the sentences meaningfully. First is the bridegroom left with the door of his in-laws house because it was made of bamboo. उसने जो है वो दरवाजा क्यों लेके चला गया था अपने इन-लॉज के घर का? क्योंकि वो बैम्बू से बना हुआ था। And there was no bamboo in his village. और उसके गांव में बैम्बू नहीं था। क्यों उसने दरवाजा लिया था? क्योंकि उसकी सास ने बोला था कि वो जो सब्जी उन्होंने बनाई थी वो बैम्बू की बनी हुई थी, तो उसने सोचा वो भी अपने घर में ले जाके बनाएगा, बट उसके गांव में बैम्बू नहीं थे, इसलिए उसने जो है अपने इन-लॉज के घर का जो दरवाजा था वो उखाड़ के वो ले गया था। The bridegroom was unable to have bamboo curry in the end because it was too hard to eat. वो जो है वो बैम्बू की सब बनी हुई सब्जी नहीं खा पाया था एंड में, क्योंकि वो बहुत ही कड़ी थी, उसे खाया ही नहीं जा रहा था, बहुत हार्ड थी खाने में। नेक्स्ट है fill in the blanks with words from the story. The bridegroom went to visit his mother-in-law, right? वो किससे मिलने गया था? अपनी सासू माँ से। The mother-in-law pointed at the bamboo door. उन्होंने दरवाजे की तरफ दिखाया था। He stayed the night with his in-laws. वो अपने सास ससुर के घर रुका था। He carried the bamboo door back with him. वो अपने साथ जो है वो बैम्बू का दरवाजा वापस ले आया था, राइट, अपने गांव में। The curry was made from bamboo shoots. वो बैम्बू शूट से बनी थी, बैम्बू के दरवाजे से नहीं।
नेक्स्ट जो है आपको ये वर्ड्स जो है ये अच्छे से प्रोनाउंस करने हैं। तो पहला वाला क्या है? इम्पेशेंट। इम्पेशेंट कैसे बोलोगे आप? इम्पेशेंट। इम्पेशेंट का मतलब होता है कोई ऐसा इंसान जिसके अंदर जरा सी भी पेशेंस नहीं है, सब्र नहीं है, कोई काम है तो फटाफट अभी की अभी हो जाए, जरा सा भी सब्र नहीं है, आप वेट नहीं कर पा रहे हो, तो उसे कहते हैं इम्पेशेंट। नेक्स्ट है डिलीशियस। डिलीशियस, डिलीशियस। डिलीशियस क्या होता है? कोई चीज बहुत ही टेस्टी हो खाने में, तो उसे कहते हैं डिलीशियस। फिर ये है बॉइल्ड। बॉइल्ड जो है इसका क्या मतलब होता है? कोई चीज उबली हुई हो, राइट? बॉइल्ड एग होता है ना, बॉइल्ड पोटेटोज होते हैं, तो बॉइल्ड। चॉप्ड, चॉप्ड, चॉप्ड क्या होता है? जब हम किसी चीज को छोटे छोटे टुकड़ों में काटते हैं, राइट? हम सब्जी चॉप करते हैं ना, चॉप्ड। फिर क्या है? बैम्बू। बैम्बू, बैम्बू ट्री का नाम है, बैम्बू। बिगैन, बिगैन, बिगैन क्या होता है? कोई चीज चालू हो जाना, तो उसे कहते हैं began. Thank you for watching. If you like the video, please like, share and subscribe the channel. Thank you.